आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में। इस वीडियो के माध्यम से हम देखेंगे इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व की जाती है। आप सबके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन होगा, जो कि आपका समीकरण से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। जैसा कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, x minus one by two का होल स्क्वायर इक्वल में आपका twenty five upon forty nine दिया हुआ है, को हल करना है, यानी कि x का मान निकालना है। तो शुरू से देखिएगा आखिर तक, बहुत ही आपको हम सरल तरीके से बताएंगे और आपको एक बार में ही बिल्कुल आसानी से समझ में आ जाएगा और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा भी जाता है। तो देखिए हम लोग क्या करने वाले हैं। सबसे पहले जो दिया गया है क्वेश्चन उसको हम लोग रिपीट कर लेते हैं। यहाँ लिख देते हैं आपका सॉल्व, ठीक है। क्या दिया हुआ है तो x minus one by two whole square, जैसे दिया हुआ वैसे यहाँ नोट कर दिए। इक्वल में आपका twenty five upon forty nine दिया हुआ, इसको नोट कर लिए, कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं। अब क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ जो आपको स्क्वायर दिख रहा है ये स्क्वायर यहाँ से हटाएंगे और इस पर लाएंगे। तो जैसे स्क्वायर इधर से हटेगा इस, इस तरफ आएगा तो ये बन जाएगा रूट। क्या बन जाएगा रूट। कई तरीका है यहाँ से, आप यहाँ से स्क्वायर ना हटा के स्क्वायर फाइव बाई सेवन का होल स्क्वायर कर सकते हैं, क्योंकि पाँच का स्क्वायर पच्चीस और सात का स्क्वायर आपका उनचास होता है। फिर स्क्वायर से स्क्वायर भी कैंसिल कर सकते हैं, वैसे भी कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, x minus one by two equal यहाँ जाएगा आपका twenty five by forty nine, और यहाँ से इसको हटाएंगे तो इस पर हो जाएगा ये अंडर रूट, ठीक है, रूट हो जाएगा ये। अब देखिएगा तो यहाँ ध्यान से x minus one by two बराबर प्लस माइनस, चूँकि रूट का जो मान होता है वो प्लस में भी होता है और आपका माइनस में भी होता है, और 25 का वर्गमूल हो जाएगा आपका पाँच, अब बटा उनचास का वर्गमूल करेंगे, स्क्वायर रूट करेंगे तो आपका हो जाएगा कितना, सात हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत तो नहीं। अब हमें x का मान निकालना है तो ये जो वन बाई टू जो दिख रहा है इस पर उसको करेंगे, करना पड़ेगा बराबर के उस पर, तो आपका हो जाएगा, देखिएगा ध्यान से, तो x equal plus minus five by seven, ये वन बाई टू जाएगा उस पार तो हो जाएगा प्लस में वन बाई टू। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, ये पाँच बटा सात जो आपको दिख रहा है ये प्लस में भी है और आपका माइनस में भी है, तो क्या करेंगे यहाँ से देखिएगा x बराबर, अब यहाँ से दो भाग कर देते हैं, एक बार प्लस यूज कर लेते हैं, एक बार माइनस यूज कर लेते हैं। तो प्लस यूज करते हैं तो फाइव बाई सेवन, अब प्लस में ये वन बाई टू है, ऐसे क्रॉस कर देते हैं, ठीक है। फिर x बराबर ये जो है अब माइनस यूज करते हैं, माइनस फाइव बाई सेवन, अब प्लस में वन बाई टू। दोनों में क्या किए हैं फिर से मैं एक बार बता देते हैं, समझ लीजिए आसानी से।
यहाँ पे प्लस भी है और आपका माइनस भी है, तो एक बार प्लस इस्तेमाल करना है और एक बार माइनस इस्तेमाल करना है। तो देखिए प्लस किए हैं, ये प्लस में रहा पाँच बटा सात, ये जैसे है वैसे ही रहेगा। दूसरी बार यहाँ पाँच बटा सात किस में हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा, और ये जैसे है वैसे ही रहेगा। अब यहाँ भी वही प्रोसेस होगा, वहाँ भी वही प्रोसेस होगा, सिर्फ फर्क होने वाला है पाँच के सामने के चिन्ह का। अब यहाँ एलसीएम ले लो, सात और दो का एलसीएम कितना होगा तो चौदह हो जाएगा, सात दूना चौदह एलसीएम आता ही होगा, भिन्न का जोड़ घटाओ, सात में दो हो जाएगा, दो पंचे दस हो जाएगा। अब प्लस में दो सत्ते चौदह तो हो जाएगा आपका सात। यहाँ बनाओगे तो ये हो जाएगा आपका सत्रह बटा चौदह, ठीक है, सत्रह बटा चौदह। यहाँ निकालेंगे तो एलसीएम यहाँ भी चौदह हो जाएगा आपका, सात दूना चौदह तो हो जाएगा माइनस में दस, प्लस में दो सत्ते चौदह हो जाएगा आपका सात। घटाएंगे सात में से दस को तो हो जाएगा माइनस तीन बटा में चौदह। इसीलिए आप देखिए ये आपका अलग है, ठीक है, इसीलिए आप हल लिख के और लिख सकते हैं, हल यानी कि जो x का जो मान आया है उसको आप लिख सकते हैं कितना कितना आया है, सत्रह बटा चौदह आया है और माइनस तीन बटा चौदह आया है, उसको लिख दीजिए सत्रह बटा में चौदह और माइनस तीन बटा में चौदह, और ये हो जाएगा आपका आंसर। तो कोई भी नंबर यहाँ पे दिया जाए, जब भी ऐसा क्वेश्चन दिखे आपको, किसी के तरफ आपको होल स्क्वायर रहे तो स्क्वायर को जैसे ही बराबर को उस पर कर देंगे तो उस पर अंडर रूट हो जाएगा, स्क्वायर रूट हो जाएगा, स्क्वायर रूट कर देंगे, वर्गमूल करके भिन्न का जोड़ घटाव करेंगे और आपका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। उम्मीद करते हैं ये जो क्वेश्चन बताया है आपको बिल्कुल आसानी से समझ में आया होगा। तो जो क्लास को अब तक लाइक नहीं किए क्लास को लाइक जरूर कर दीजिएगा, दोस्तों के बीच शेयर जरूर करेंगे। जो चैनल पर नए होंगे, पहली बार क्लास कर रहे होंगे, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लेंगे ताकि इस तरह का जो भी क्लास है, जो भी आपके क्वेश्चन है, उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा और आप बिल्कुल आसानी पूर्वक घर बैठे बैठे अपनी तैयारी कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं हम लोग एक नए वीडियो के साथ।